प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा सातवीं का विज्ञान अध्याय सात, मौसम, जलवायु तथा जलवायु के अनुरूप जंतुओं द्वारा अनुकूलन के प्रश्नोत्तर हैं। प्रश्न नंबर एक है, उन घटकों के नाम बताइए जो किसी स्थान के मौसम को निर्धारित करते हैं। इसका उत्तर है तापमान, आर्द्रता मतलब ह्यूमिडिटी या नमी, वर्षा और चौथा है वायु वेग। प्रश्न नंबर दो, दिन में किस समय ताप के अधिकतम और न्यूनतम होने की संभावना होती है? तो अधिकतम तापमान होता है दोपहर बाद और न्यूनतम तापमान होता है सूर्योदय के समय। प्रश्न नंबर तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है, दीर्घ अवधि के मौसम का औसत कहलाता है तो इसका औसत जलवायु कहलाता है। नंबर दो, किसी स्थान पर बहुत कम वर्षा होती है और उस स्थान का तापमान वर्ष भर उच्च रहता है, उस स्थान की जलवायु गर्म और शुष्क होगी। नंबर तीन, चरम जलवायु परिस्थितियों वाले पृथ्वी के दो क्षेत्र उष्णकटिबंधीय और ध्रुवीय है। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित क्षेत्रों की जलवायु का प्रकार बताइए। क, जम्मू एवं कश्मीर में ये रहती है शीत और आर्द्र। ख, केरल में ये रहती है केरल में मध्यम गर्म और मध्यम आर्द्र। ग, राजस्थान में, राजस्थान में होती है गर्म और शुष्क। घ, उत्तर पूर्व भारत में, उत्तर पूर्व भारत में होती है आर्द्र। प्रश्न नंबर पांच, मौसम और जलवायु में किसमें तेजी से परिवर्तन होता है? तो इसमें मौसम में तेजी से परिवर्तन होता है जलवायु की अपेक्षा। प्रश्न नंबर छह है, जंतुओं की कुछ विशेषताओं की सूची नीचे दी गई है। तो क है आहार मुख्यतः फल है, ख सफेद बाल फर, ग प्रवास की आवश्यकता, घ तीव्र स्वर ध्वनि मतलब तेज आवाज, च पैरों के चिपचिपे तलवे, छ त्वचा के नीचे वसा की मोटी परत, ज चौड़े और बड़े नखर, झ चटक रंग, ट मजबूत पूंछ, ठ लंबी और बड़ी चोंच।
उपरोक्त प्रत्येक विशेषता के लिए यह बताइए कि वह उष्णकटिबंधीय वर्षावन अथवा ध्रुवीय क्षेत्र में से किसके लिए अनुकूलित है। क्या आप समझते हैं कि इनमें कुछ विशेषताएँ दोनों क्षेत्रों के लिए अनुकूलित हो सकती है? तो इसका उत्तर देखें हम। उष्णकटिबंधीय वर्षावन क्षेत्र के लिए अनुकूलित जंतु जो है वो है क नंबर, आहार मुख्यतः फल है, घ तीव्र स्वर ध्वनि मतलब तेज आवाज, च पैरों के चिपचिपे तलवे, झ चटक रंग, ट मजबूत पूंछ और ढ लंबी और बड़ी चोंच। तो ये है उष्णकटिबंधीय वर्षावन क्षेत्र के लिए अनुकूलित जंतु। ध्रुवीय क्षेत्रों के लिए अनुकूलित जंतु हैं ख सफेद बाल फर, ग प्रवास की आवश्यकता, छ त्वचा के नीचे वसा की मोटी परत और ज चौड़े और बड़े नखर। कुछ विशेषताएँ जो दोनों क्षेत्रों के लिए अनुकूलित हो सकती है वो है नंबर एक अधिक बाल, नंबर दो वसा की परत और नंबर तीन मोटी त्वचा आदि। प्रश्न नंबर सात, उष्णकटिबंधीय वर्षावन जंतुओं की विशाल जनसंख्या को आवास प्रदान करते हैं। यह समझाइए कि ऐसा क्यों है। तो ऐसा इसलिए है क्योंकि इन वनों की जलवायु की परिस्थितियाँ अनेक तरह के जंतुओं की विशाल जनसंख्या के जीवन यापन के लिए उपयुक्त है। प्रश्न नंबर आठ, उदाहरण सहित समझाइए कि किसी विशेष जलवायवी परिस्थिति में कुछ विशिष्ट जंतु ही जीवन यापन करते क्यों पाए जाते हैं। तो इसका उत्तर है, टूकन नामक पक्षी अपनी लंबी और बड़ी चोंच की सहायता से किसी पेड़ की उन कमजोर शाखाओं से भी फलों को तोड़ सकता है जो उसके भार को भी सहन नहीं कर सकती है। इस तरह टूकन नामक पक्षी की चोंच की विशेष बनावट के कारण भोजन प्राप्ति की मेहनत अन्य जंतुओं से कम एवं भिन्न होती है। प्रश्न नंबर नौ, उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में रहने वाला हाथी किस प्रकार अनुकूलित है? तो इसका उत्तर है, उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में रहने वाला हाथी अपने अंगों की विशेष बनावट के कारण अनुकूलित है। नंबर एक है, उसकी लंबी सूंड सूंघने और भोजन उठाने का कार्य आसानी से कर लेती है। नंबर दो, अपने बाहर निकले बड़े दांतों की सहायता से अपने पसंद के वृक्षों की छालों को आसानी से छील सकता है।
नंबर तीन, इसके लंबे बड़े कान बहुत हल्की ध्वनि को बहुत दूर से सुनने में सक्षम है। और नंबर चार, अपने शरीर के विशाल आकार के कारण उष्णकटिबंधीय वर्षावनों की गर्म और आर्द्र जलवायु उसके शरीर को ठंडा रखती है। निम्नलिखित प्रश्नों में सही विकल्प चुनिए। प्रश्न नंबर दस, कोई मांसाहारी जंतु जिनके शरीर पर धारियां होती है, अपने शिकार को पकड़ते समय बहुत तेजी से भागता है, उसके पाए जाने की संभावना है किसी क ध्रुवीय क्षेत्र में, ख मरुस्थल में, ग महासागर में और घ उष्णकटिबंधीय वर्षावन में। तो इसका सही उत्तर है घ उष्णकटिबंधीय वर्षावन में। प्रश्न नंबर ग्यारह, ध्रुवीय भालू को अत्यधिक ठंडी जलवायु में रहने के लिए कौन सी विशेषताएं अनुकूलित करती है? क श्वेत बाल या फर, त्वचा के नीचे वसा, तीव्र सूंघने की क्षमता। घ पतली त्वचा, बड़े नेत्र, श्वेत फर या बाल। और ग लंबी पूंछ, मजबूत नखर, सफेद बड़े पंजे। घ श्वेत मतलब सफेद शरीर, तैरने के लिए पंजे, श्वसन के लिए क्लोम या गिल। तो इसका सही उत्तर है क श्वेत बाल या फर, त्वचा के नीचे वसा, तीव्र सूंघने की क्षमता। प्रश्न नंबर बारह, निम्न में से कौन सा विकल्प उष्णकटिबंधीय क्षेत्र का सर्वश्रेष्ठ मतलब सबसे अच्छा वर्णन करता है? क गर्म और आर्द्र, ख मध्यम तापमान अत्यधिक वर्षा, ग सर्द और आर्द्र, घ गर्म और शुष्क। तो इसका सही उत्तर है क गर्म और आर्द्र। तो आपने देखा ये कक्षा सातवीं का विज्ञान अध्याय सात, मौसम जलवायु तथा जलवायु के अनुरूप जंतुओं द्वारा अनुकूल अनुकूलन के प्रश्नोत्तर। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।